हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज की लेटेस्ट अपडेट क्या है, तो BPSC प्रधानाध्यापक की बहाली आई है, तो इसके बारे में जानेंगे क्या योग्यता है और आपका क्या एग्जाम होगा, कौन लोग फॉर्म भर सकते हैं, इसके बारे में जानेंगे। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक्स, नए लोग सब्सक्राइब करना ना भूलें। जैसा कि आप जानते हैं, पिछले कुछ महीनों में जो कि प्रधानाध्यापक के वैकेंसी की चर्चाएँ थी, ये बीपीएससी से आई है, तो इसको देखते हैं। शिक्षा विभाग बिहार के अंतर्गत उच्च माध्यमिक विद्यालय में प्रधानाध्यापक के कुल 6421 पदों पर नियुक्ति हेतु सुयोग्य भारतीय नागरिक या बिहार राज्य के निवासी है जो कि ये भर सकते हैं। सीटों की संख्या आप देख सकते हैं, टोटल छः हज़ार छः चार सौ इक्कीस है। इसमें महिलाओं की संख्या भी अलग कर दिया गया, पच्चीस सौ इकहत्तर टोटल पद है, इसमें नौ सौ तीन महिलाओं के लिए है। उसी तरह छः सौ उनचालीस कुल पद है, एक सौ नवासी महिला, मतलब थर्टी थ्री परसेंट जो है, जो थर्टी फाइव परसेंट जो आरक्षण है उसको अलग कर दिया गया है। और पिछड़े वर्ग की टोटल क्या है, ये छः हज़ार चार सौ इक्कीस। और ये जो है सामान्य प्रशासन विभाग जो स्वतंत्रता सेनानी के उनके लिए एक सौ अट्ठाईस पद है, और ये इसी में है, ऐसा नहीं कि अलग से छः हज़ार चार सौ इक्कीस में के अलावे है। दिव्यांगजन के लिए भी अलग अलग दिया हुआ किसके किसके लिए है जो कि, और ये सड़सठ है भी दृष्टिबाधित के लिए दस, मुख बधिर के लिए पैंसठ, अस्थि दिव्यांग के लिए तिरसठ और मनोविकार के लिए बासठ। इसके जो है पैंतीस हज़ार रुपया रहेगा एवं सरकार समय पर दे है जो कि अन्य भत्ते रहेंगे। या फिर पदों की संख्या जो कि घट बढ़ सकती है। आप सोच रहे होंगे कि ये पैंतीस हज़ार रुपया क्यों दिया हुआ है और ये कोई मतलब कोई लेवल नहीं दिया हुआ, लेवल सेवन है, लेवल एट है, क्योंकि पैंतीस हज़ार किसी का नहीं होता है। तो देखते हैं कि इनको भारत का नागरिक होना चाहिए और बिहार राज्य के निवासी है। शैक्षणिक योग्यता देखते हैं, मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कम से कम है जो कि आपको पचास प्रतिशत स्नातकोत्तर उत्तीर्ण होना चाहिए। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लिए है जो कि पाँच प्रतिशत छूट रहेगा। और मौलाना मजरूल हक है जो कि अरबी फारसी विश्वविद्यालय या बिहार राज्य मदरसा शिक्षा बोर्ड से फाजिल की डिग्री है जो कि इसके, या कामेश्वर सिंह दरभंगा संस्कृत विश्वविद्यालय द्वारा जो आचार्य की डिग्री उसको समतुल्य माना जाए। ये डिग्री तो अनिवार्य है, इसके बिना तो आप दूसरा क्या है, तीसरा जो है मान्यता प्राप्त संस्था से B Ed, B A Ed, B S S Ed उत्तीर्ण हो, ये है जो कि जरूरी, ये दोनों तो अनिवार्य है। तीस, तीसरा क्या है, मान्यता चौथा जो है वर्ष 2012 या उसके बाद नियुक्त शिक्षक हेतु शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण हो, और ये बिहार स्टेट का होना चाहिए। और must be post graduate form recognise fifty percent जो लिखा हुआ है 2012 के या, या उसके बाद नियुक्त शिक्षक हेतु शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण होना चाहिए उसके बाद। और ये क्वालिफाइड है जो कि ये इंग्लिश में दिया हुआ है उसी को। 2012 या उसके बाद नियुक्ति हेतु शिक्षक पात्रता में परीक्षा में उत्तीर्ण हो। मतलब ये चारों जो दिया हुआ है ये अनिवार्य है, ये इंग्लिश में दिया हुआ उसी तरह का। मतलब ये अगर नहीं है उसके बाद नियुक्त शिक्षक हेतु परीक्षा में उत्तीर्ण होना चाहिए। अनुभव अनुभव क्या है? राज्य सरकार के विद्यालय में पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय शिक्षक पद पर न्यूनतम दस वर्ष लगातार सेवा होगा। सीबीएसई में या बी आईसीएसई में बीएससी माध्यमिक शिक्षक पद पर न्यूनतम बारह वर्ष की लगातार सेवा। राज्य सरकार के विद्यालय में पंचायती राज नगर उच्च माध्यमिक आठ वर्ष के मतलब ऐसा नहीं है कि मतलब सिर्फ बिहार सरकार के सरकारी सेवक है जो कि भर सकते हैं, अनुभव अगर है। और फिर है सी बी एस ई और माध्यमिक शिक्षक में न्यूनतम है जो कि दस वर्ष की लगातार अगर सेवा देते हैं इन संस्था। उक्त अवधि की गणना है जो कि प्रशिक्षण अर्हता प्राप्त करने की तिथि जो भी है वो उसके आधार पर है जो कि किया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता है जो कि अट्ठाईस तीन दो हज़ार बाईस के पूर्व का निर्गत होना चाहिए। मतलब ये जो है आपको इतनी चीज़ें है जो कि कम से कम होनी चाहिए। मतलब ये अगर नहीं है 2012 या उसके बाद नियुक्त शिक्षक हेतु शिक्षक पात्रता परीक्षा तो आप नहीं भर सकते हैं, और तो ये ज़रूरी है। फिर उम्र सीमा, उम्र सीमा है जो कि एक आठ दो हज़ार इक्कीस को है, कम से कम कितने वर्ष होना चाहिए? इकतीस वर्ष होना चाहिए। और ये जो है तथा अधिकतम है जो कि सैंतालीस वर्ष होना चाहिए, ये दिया हुआ है। और आयु जो है वार्धक्य सेवानिवृत्ति का आयु साठ वर्ष है। और बाकी ये जो कि बिहार सरकार के सरकारी सेवकों के आयु सीमा में छूट का दावा स्थिति में सक्षम प्राधिकार द्वारा निर्गत होना चाहिए। और तीन वर्ष की न्यूनतम सेवा और पाँच वर्ष की छूट जो किए हुए हैं तो इनको है जो कि अनुमान्य है। चयन प्रक्रिया क्या होगी? तो पदों के विरुद्ध जो कि डेढ़ सौ प्रश्न होंगे इसमें और पच्चीस सौ अंकों का है सामान्य अध्ययन होगा। बीएड कोर्स से पचास प्रश्न रहेंगे और वन फोर्थ जो रहेगा मतलब चार गलती करेंगे तो एक अंक कट जाएंगे, उसी तरह का है। एक मतलब चार गलती करेंगे तो पॉइंट मतलब एक अंक कट जाएंगे, एक गलती पर पॉइंट टू फाइव, दो घंटे की अवधि होगी और बहुविकल्पीय मतलब ऑब्जेक्टिव होगा। इसमें साक्षात्कार नहीं लिया जाएगा। और इसमें जो पास न्यूनतम अर्हता दिए हुए अंतिम रूप से सफल उम्मीदवार मतलब एक ही सिर्फ एग्जाम होगा और इससे जो कि प्रधान अध्यापक बन सकते हैं। आयोग के विज्ञापन और देखते हैं इसकी, और इसकी डेट कब से कब तक है जो कि भरने के उसको देखते हैं। ये सब है जो कि।
यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन भरने के क्रम में सिर्फ डाटाबेस संधारित करने हेतु लीजिए, अगर युक्त छूट विज्ञापन में अंकित नहीं है तो ये है जो कि मतलब छूट नहीं मिलेगा। और अंतिम जो तिथि है उसके पहले का होना चाहिए। मैट्रिक भी विज्ञापन करने की शैक्षणिक योग्यता के अनुरूप जो भी है, क्रीमी लेयर का दावा भी है, ये सारा चीज़ें जो कि दिया हुआ है। चार फोटो ये सब जो है। शुल्क है जो कि साढ़े सात सौ रुपया लगेगा। और सामान्य अभ्यर्थियों के लिए बिहार राज्य के एस सी एस टी के लिए दो सौ और बिहार राज्य के महिलाओं के लिए भी दो सौ है, दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए भी दो सौ है। ऑनलाइन है जो कि पाँच मार्च मतलब कल से भराएगा, अंतिम तिथि जो कि अट्ठाईस मार्च तक भराएगा। तो ये बहाली है जो कि आपको निकल गई है और इसमें जो है आपको मेनली यही देखना है कि क्या क्या चीज़ अनिवार्य है। बहुत सारे लोगों क्योंकि आई है तो सब लोग सोच रहे होंगे कि मैं भी बीएड किया हुआ हूँ, तो किन चीज़ों पर है जो कि ध्यान देने की ज़रूरत है। सबसे ज़्यादा जो है ये आप देख सकते हैं, एक तो अनुभव तो है ही पाँचवा, लेकिन ये जो पॉइंट्स है ये हो सकता है आप लोगों के पास हो बीएड बीएड लेकिन 2012 या उसके बाद नियुक्त शिक्षक हेतु शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण हो, ये होने के बाद ही जो कि आप कर सकते हैं। तो इसी के साथ धन्यवाद।